हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आप में से जितने भी लोग क्रिकेट प्रेमी हैं उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि रायपुर में जो एक पहला टी ट्वेंटी मैच होने वाला था, जो कि रायपुर में अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच कभी भी नहीं हुआ है, तो पहला टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच जो होने वाला है रायपुर में, उसकी टिकट कल सुबह से आप लोगों के लिए अवेलेबल हो जाएंगी। उन Tickets को आप बुक कर सकते हैं। आज का ये वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाला है, तो बिना देरी किए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वैसे तो हमारे चैनल पर रेल रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलते हैं, बट पिछले साल भी ना रायपुर में एक ऐसा ही मैच हुआ था जो कि रायपुर का पहला वनडे इंटरनेशनल मैच था। तो उसमें इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का वो मैच था और उसकी जो टिकट बुकिंग की डिटेल्स थी हमारे चैनल पर सबसे पहले आई थी और आप लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया था और उस वीडियो को तीस हज़ार व्यूज़ मिले थे। तो मैंने सोचा कि आज भी इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया जो टी ट्वेंटी मैच रायपुर में होने वाला है उसको लेकर आपको बेसिक डिटेल्स ज़रूर मैं साझा करना चाहता हूं। दोस्तों, अगर बात की जाए टिकट का प्राइस क्या है, सबसे पहले प्राइस का डिस्कशन करते हैं, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा लोगों के मन में ख्याल होता है कि प्राइस क्या होने वाला है, क्या हम Tickets अफोर्ड कर पाएंगे और स्टूडेंट्स के लिए कोई कंसेशन है क्या। तो उन सारी बातों की अगर मैं बात करूं तो स्टूडेंट्स के लिए जो टिकट है वो सबसे कम दाम की रखी गई है। तो और वो जो टिकट का प्राइस है वो मात्र तीन सौ रुपये है, यानी तीन सौ रुपये में स्टैंड की टिकट आपको मिलती है, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। और स्टूडेंट जो हैं उनको अपना आईडी प्रूफ लाना होगा, यानी कि वो छत्तीसगढ़ में रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, जगदलपुर, अंबिकापुर जिस भी शहर में पढ़ते हैं वहाँ का आपको कॉलेज का या स्कूल का आईडी कार्ड यानी कि आइडेंटिटी कार्ड लाना होगा, तभी आप तीन सौ टिकट, तीन सौ रुपये में टिकट बुक कर पाएंगे। और ये जो Tickets हैं ये ऑफलाइन ही मिलती हैं, ऐसा हमने पिछली बार भी देखा था। ऑनलाइन जो Tickets होती है ना वो स्टूडेंट्स को नहीं मिलती है, यानी जो तीन सौ वाली टिकट है ये आपको ऑफलाइन ही मिलेगी। ये टिकट ऑनलाइन यानी कि Paytm Insider App जिससे कि हम ऑनलाइन टिकट बुक करते हैं उससे आपको ये Tickets नहीं मिलने वाली हैं। दोस्तों, इसके बाद जो अगली टिकट है वो आती है पाँच सौ रुपये की, जनरल स्टैंड की ये टिकट होने वाली है। ये टिकट काफ़ी जल्दी फिल होती हैं। पिछली बार मैंने बुक करने की कोशिश की थी बट मुझे भी नहीं मिली थी, ये इतना जल्दी फुल होती हैं। तो पाँच सौ रुपये वाली टिकट है जनरल स्टैंड की। उसके बाद एक हज़ार वाली टिकट है, उसके बाद एक टिकट है बारह सौ पचास रुपये की। उसके बाद दोस्तों सबसे प्रीमियम कैटेगरी जनरल स्टैंड में आती है पंद्रह सौ वाली टिकट, वो आप ले सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद सारी प्रीमियम कैटेगरीज हैं। सिल्वर कैटेगरी की टिकट है पाँच हज़ार की, गोल्ड कैटेगरी की छः हज़ार की, गोल्ड कैटेगरी जो सेकंड वाला है उसकी टिकट होती है साढ़े सात हज़ार की और जो सबसे महँगी वाली टिकट है वो होती है दस हज़ार की, जिसमें आपको कॉरपोरेट बॉक्स में बैठकर मैच देखने का आनंद मिलेगा। दोस्तों, ये थी कुछ Tickets. इन Tickets को आप बुक कर सकते हैं Paytm Insider App से, जबकि जो स्टूडेंट वाली टिकट है वो आपको ऑफलाइन ही लेनी पड़ेगी विथ वैलिड आइडेंटिटी कार्ड। तो ये सब Tickets आप ले सकते हैं। दोस्तों, कौन सी टिकट लेनी चाहिए अगर उसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊँ तो मेरा पर्सनल सजेशन ये होगा कि अगर आप मैच देखना ही चाहते हैं, आप मैच मिस करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि रायपुर में ना ये पहला टी ट्वेंटी मैच है और रायपुर में उतने ज़्यादा मैचेस होते नहीं हैं अभी। आईपीएल मैचेस पहले हुए हैं, एक वनडे मैच भी हुआ है, रोड सेफ्टी के मैच होते हैं जिसमें इरफान पठान, गौतम गंभीर जैसे प्लेयर्स खेलते हैं, रिटायर्ड प्लेयर्स खेलते हैं, बट इंटरनेशनल मैचेस उतने ज़्यादा नहीं होते हैं। इस वजह से अगर आप डिसाइड कर चुके हैं कि कुछ भी हो जाए यार मुझे तो ये मैच देखना ही है, तो सबसे बेस्ट होगा कि आप सिल्वर कैटेगरी की टिकट बुक करें, क्योंकि जो बाकी कैटेगरीज है ना उनकी टिकट कब बुकिंग शुरू होती है, कब लोग बुक कर लेते हैं, मिलती ही नहीं है। और ऐसे में चांस ये होगा कि अगर आप 500 वाले जनरल स्टैंड की टिकट बुक करने के लिए जाएँगे, आप बुक करने की कोशिश किए, आपको दिखाएगा कि Tickets फुल है। उसके बाद सबको वो दिखा देगा कि जो जनरल स्टैंड 500 वाली टिकट है वो बुक हो चुकी है। तो लोग क्या करेंगे, सब कोई हज़ार वाली टिकट बुक करना शुरू करेंगे। फिर जब तक आप हज़ार वाली टिकट बुक करेंगे ना वो भी कम खत्म हो जाएगी। तो टारगेट या तो 1500 वाली टिकट करिए सबसे पहले, या 5000 वाली टिकट करिए, क्योंकि जो 1500 वाली टिकट है ना उस पर डायरेक्टली कोई नहीं जंप करता है। सब सस्ती वाली टिकट 500 वाली लेना शुरू करते हैं, फिर वो खत्म होती है तो 1000, वो खत्म होती है तो 1250 और फिर 1500 पे जाते हैं। तो अगर आपको मैचेस देखना ही है, अगर आप मिस करना नहीं चाहते हैं, तो सबसे बेस्ट ये होगा कि आप टारगेट करिए 1500 वाली टिकट, या फिर आप प्रीमियम कैटेगरी यानी सिल्वर कैटेगरी जो है जिसकी टिकट पाँच हज़ार रुपये की होती है उसको टारगेट कर सकते हैं। तो ये कुछ हो गया दोस्तों कौन से टिकट लेना चाहिए। अब कैसे बुक करना है अगर उसकी बात की जा की जाए तो पिछली बार मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया था कि आप किस तरीके से रायपुर में होने वाली मैच की टिकट बुक कर सकते हैं। थोड़ी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में भी देता हूं और साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना उस पुराना वीडियो जिसमें मैंने टिकट बुक करते हुए आपको दिखाया था, उस वीडियो की मैं लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो उसको आप वहां से वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, टिकट बुक करने के लिए आपको Paytm Insider App डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर पे ये ऐप आपको आसानी से मिल जाएगा। ऐप को डाउनलोड करें और उसके बाद जो मेरा वीडियो की लिंक है ना, जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बस उस वीडियो को देख लीजिए। छोटा सा पाँच मिनट का वीडियो है और उस वीडियो को देख के आप बहुत इजीली समझ जाएंगे कि टिकट कैसे बुक करना है। और उस वीडियो में मैंने कुछ ट्रिक्स बताई हैं जिसकी वजह से ना आप जल्दी टिकट बुक कर पाएंगे और Tickets ना बहुत फास्ट बिकती हैं यार। बड़े शहर होते हैं जहाँ पे मैचेस फ्रीक्वेंटली होते हैं, चाहे आप चेन्नई देखिए, दिल्ली देखिए, बॉम्बे देखिए, यहाँ पे आपको इस टाइप के जो मैचेस होते हैं ना, जो वर्ल्ड कप या आईपीएल के मैचेस नहीं होते, उसमें बहुत सारे स्टैंड्स खाली देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर ना बहुत सारे इंपॉर्टेंट मैचेस होते हैं तो लोग उतना इंटरेस्ट शो नहीं करते हैं ये बायलेटरल सीरीज में। बट रायपुर एक ऐसा स्टेडियम है जहाँ पर दूसरी बार कोई इंटरनेशनल मैच हो रहा है और टी ट्वेंटी मैच है ना, तो बहुत सारे लोग टिकट बुक करेंगे। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप कल सुबह दस बज के पैंतालीस मिनट पे अच्छा नेटवर्क लेके बैठ जाइए अपने घर पे या जहां पर भी हैं आप, अच्छा वाईफाई नेटवर्क या फाइव जी स्पीड का नेटवर्क लेके बैठिए और टिकट बुक करने के लिए दस पैंतालीस को ही रेडी रहिए। ग्यारह बजे से जो बुकिंग है वो शुरू हो जाएगी और टारगेट आप बनाइए पंद्रह सौ वाले टिकट को। पाँच सौ वाला टिकट नहीं मिल पाता है यार, बड़ा मुश्किल होता है, तो पंद्रह सौ वाला टिकट को आप अपना टारगेट बनाइए और पंद्रह सौ वाला मिल जाता है तो उससे अच्छा कुछ नहीं होगा। वो सीट भी अच्छी होगी और एक चीज़ की गारंटी तो है कि आपको वो टिकट मिल जाएगा। पाँच सौ वाला टारगेट करेंगे ना, बड़ा मुश्किल होता है यार। पाँच सौ वाला सब कोई पाँच सौ का वाली टिकट टारगेट करेंगे, चंद मिनटों में टिकट जो है वो ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, किस प्रकार से आप रायपुर के क्रिकेट स्टेडियम पहुंच सकते हैं तो उसकी बात करूं तो Raipur क्रिकेट स्टेडियम के पास मंदिर हसौद नाम का रेलवे स्टेशन है, उसमें लोकल ट्रेन्स और पैसेंजर ट्रेन्स रुकती हैं, तो वहां पर आप उतर सकते हैं। ये सबसे अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अगर आप कैब से जाना चाहते हैं तो आपको बिलास, माफ़ करिएगा, रायपुर शहर से कई हिस्सों से कैब मिल जाती है, ओला मिल जाती है, ऊबर मिल जा सकती है, तो इनसे भी आप जा सकते हैं। लेकिन लौटते टाइम क्या होता है ना, इनका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, तो लौटते टाइम तो आपको बंदोबस्त कुछ अच्छा करना पड़ेगा। बट हाँ, जाते टाइम कैब एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है। जिन लोगों के मन में ये ख्याल है कि रायपुर में तो रायपुर से नया रायपुर के बीच बीआरटीएस बस चलती है और Shaheed Veer Narayan Singh international cricket stadium तो नया रायपुर में है, तो हम बीआरटीएस बस से जा सकते हैं, तो उन लोगों को बता दूंगा कि जो बीआरटीएस का रूट है ना, वो क्रिकेट स्टेडियम के तरफ से नहीं जाता है। वो जो रूट है वो मंत्रालय सीबीडी होते हुए, सेक्टर सत्ताईस, सेक्टर उनतीस होते हुए एचएनएलयू और जो साउथ नया रायपुर है जहाँ पर नंद आ, नंदन वन है, यानी कि जो जंगल सफारी है, उस तरफ जाता है। तो वो वो जो बीआरटीएस बस है, जो रेड कलर की बस चलती है ना, वो आपको नहीं छोड़ पाएगी स्टेडियम के पास। उससे बेटर है कि जो मंदिर हसौद की तरफ, आरंग की तरफ बसेस जाती है ना, चाहे वो सिटी बस हो या फिर जो प्राइवेट रोडवेज की बस हो, उसको आप टारगेट करिए। उसमें बैठकर आप ज़रूर से मंदिर हसौद के आसपास उतर सकते हैं और आधा एक किलोमीटर ना पैदल चल के जाना ही पड़ेगा अगर आप कैब से जाना नहीं चाहते हैं तो। और लौटते टाइम ना बड़ा मुश्किल है यार, रात को बारह एक बजे रायपुर से क्या व्यवस्था होगी लौटने के लिए, कुछ नहीं कहा जा सकता। सबसे अच्छा ये होगा कि आप पहले से ही किसी ऑटो वाले से, टैक्सी वाले से बात करके रखें लौटने के लिए, क्योंकि और कोई ऑप्शन मिलेगा नहीं रात को। और क्रिकेट स्टेडियम ऐसी जगह पे है ना, ना आसपास कोई बस स्टॉप है, ना कोई बसेस निकलती है वहाँ पर, ना बीआरटीएस बस जाती है रात के वक्त, ना तो सिटी बस जाती है, ना आपको रोडवेज की बस मिलेगी, ना लोकल ट्रेन्स मिलती है मंदिर हसौद रेलवे स्टेशन से। तो बहुत ज़्यादा तकलीफ हो सकती है अगर आप पहले से प्लान करके नहीं चलते हैं।
दोस्तों, इसके बाद भी कोई डाउट रहता है आपके मन में तो आप बिना सोचे समझे मेरे कमेंट सेक्शन पे लिख दीजिए और मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको जल्द से जल्द उसका रिप्लाई करूं, क्योंकि मुझे भी मालूम है आप सब टिकट बुक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करते रहें। चलिए मिल लूंगा आपसे ऐसी अनेक वीडियोस में। अभी के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। स्टे ट्यून्ड। जय हिंद, वंदे मातरम, ओम नमः शिवाय। दोस्तों।